दोस्तों यहाँ पर पटवारी की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान व करंट अफेयर का क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन है। यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्लास है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराएंगे, प्रैक्टिस सेट है जो कि आने वाले एग्जाम में मददगार साबित हो सकता है। साथ ही रेगुलर क्लासेस शाम पाँच बजे अपलोड कर दिया जाता है। बिना देरी की वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेट के लिए। जैसे कि पहला प्रश्न है आपके सामने, छत्तीसगढ़ राज्य की प्रबल योजना का संबंध किस समस्या से है? तो इसका आंसर डी होगा, कुपोषण से। देखिए यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य की प्रबल योजना का संबंध से समस्या पूछा गया है तो इसका डी हो जाएगा कुपोषण। चलिए इसके बारे में डिटेल जानकारी ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर इस प्रबल योजना का उद्देश्य छत्तीसगढ़ राज्य के बच्चों को कुपोषण की समस्या से निजात दिलाना एवं राज्य से कुपोषण दूर करना है। इसके बाद अगला प्रश्न देखने वाले हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन देखेंगे, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए यहाँ पर वनवास काल में भगवान राम का इस राज्य में निम्नलिखित स्थान से प्रवेश माना जाता है, तो इसका आंसर कौन सा होगा? डी होगा, हरचौका। देखिए यहाँ पर देखिए शिवरी नारायण, सीता बेगरा, सीता लेखनी ये किस चीज़ के लिए और कौन कौन से स्थान के लिए प्रवेश माना जाता है, ये सब आप इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए देखते हैं इसका आंसर डी होगा, हरचौका। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वनवास के दौरान भगवान राम ने कोरिया जिले से ही छत्तीसगढ़ में प्रवेश किया था। भरतपुर तहसील के जनकपुर में स्थित सीतामढ़ी हरचौका को उनका पहला पड़ाव माना जाता है। तो इसका यहाँ पर आंसर डी हो जाएगा, हरचौका। और अगला प्रश्न देखने वाले हैं, निम्न कथन को पढ़िए। देखिए यहाँ पर कमार बांस शिल्पकला से संबंधित है, अगर यह लौह शिल्पकला से संबंधित है, खैरवार कत्थन निकालने से संबंधित है, कंवर सेवा का कार्य करते हैं। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर सी हो जाएगा, वन टू और थ्री। कमार यहाँ पर बांस शिल्पकला से संबंधित है, अघरिया लौह शिल्पकला से संबंधित है और खैरवार कत्था निकालने का काम करता है। चलिए इसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न। जिला पंचायत सदस्य का मानदेय छः हज़ार रुपये से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो छः हज़ार रुपये से कितना कर दिया गया है जिला पंचायत के सदस्य का? दस हज़ार रुपये। बाकी का जो पच्चीस हज़ार रुपये है, पंद्रह हज़ार रुपये है और आठ हज़ार रुपये है, तो इसका पूरा डिटेल देख लेते हैं। यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये है जो कि जिला पंचायत अध्यक्ष का मानदेय या कि पंद्रह हज़ार रुपये से बढ़ाकर पच्चीस हज़ार रुपये किया गया है। इसके बाद जिला पंचायत उपाध्यक्ष का है जो दस हज़ार से बढ़ाकर पंद्रह किया है। और ये अभी मैं बता चुका हूँ कि जो जिला पंचायत के सदस्य है छः हज़ार रुपये से बढ़ाकर दस हज़ार किया गया है। और जो आठ हज़ार रुपये किया गया है तो आप लोग कमेंट में बताएं कि इसका आंसर कौन सा होगा, किसके लिए किया गया है। अगला प्रश्न है, सरपंच का भत्ता दो हज़ार रुपये से बढ़ाकर कितना किया गया है? आप सभी को पता होगा कि दो हज़ार से बढ़ाकर चार हज़ार कर दिया गया है, तो इसका आंसर भी हो सकता है या होगा, है ना, चार हज़ार ही होगा इसका आंसर। इसके बाद अगला देखेंगे कि राज्य अलंकरण पुरस्कार 2021 में डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान किसे दिया गया है? तो यहाँ पर मुकेश चौधरी को दिया गया है और जानकी प्रसाद, नंद किशोर तिवारी और कुमारी रोहिणी शाही को किस किस के लिए दिया गया है? तो चलिए आप सभी को बता देता हूँ मैं। मुकेश चौधरी को डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान के लिए दिया गया है। जानकी प्रसाद को शहीद वीर नारायण सिंह पुरस्कार दिया गया है। नंद किशोर तिवारी को पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान से, कुमारी रोहिणी साहू को गुंडाधुर सम्मान से दिया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे कि आरी डोंगरी लौह अयस्क परियोजना किस जिले में स्थित है? तो इसका डी होगा आंसर कांकेर। चलिए अगला देखते हैं, इस राज्य में कलचुरी वंश का संस्थापक कौन था? तो आप सभी को पता है कि कलचुरी वंश का संस्थापक कलिंगराज है। कमलराज, रत्नराज और पृथ्वीदेव ये किस वंश के संस्थापक है? तो इसका आप कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए देखते हैं यहाँ पर सुमेलित नहीं है तो कौन से ये सब सुमेलित नहीं है, तो चलिए देख लेते हैं। पर प्रथम मराठा शासक बिंबाजी भोसले, प्रथम सूबेदार महिपतराव दिनकर, अंतिम सूबेदार यादवराव दिनकर, प्रथम अधीक्षक कैप्टन एडमंड। इसमें सुमेलित नहीं पूछा गया है, तो सुमेलित नहीं है तो कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी होगा। अंतिम सूबेदार कौन है? यादवराव दिनकर, ये सुमेलित नहीं है। प्रथम मराठा शासक बिंबाजी भोसले, ये सही है। प्रथम मराठा शासक कौन है? बिंबाजी भोसले हैं। और प्रथम सूबेदार की बात करें तो महिपत राव दिनकर जी हैं और प्रथम अधीक्षक कैप्टन एडमंड है, यानी कि सी ऑप्शन सी होगा, इसका सुमेलित नहीं होगा। इसके बाद देखेंगे छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम पक्षी महोत्सव किस जिले में आयोजित किया गया है? तो किस जिले में आयोजित किया गया है? बेमेतरा जिला में। बेमेतरा जिला में पक्षी महोत्सव का आयोजन किया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे और टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन देखेंगे, है ना। देखिए छत्तीसगढ़ के प्रथम पक्षी महोत्सव जिला बेमेतरा देश दुनिया के अलग अलग प्रजातियों के पक्षियों को पनाह देने वाले गिधवा और परसदा गांव में छत्तीसगढ़ का पहला पक्षी महोत्सव का आयोजन 31 जनवरी से 2 फरवरी 2031 तक हुआ है। छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम पक्षी महोत्सव बेमेतरा जिला में हुआ है, है ना। इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न कथन को पढ़िए। देखिए यहाँ पर मुरिया माड़िया जनजाति का युवा गृह घोटुल है। घोटुल के पुरुष सदस्य को चिलिक कहते हैं, घोटुल के महिला सदस्य को बेलोसा कहते हैं या घोटुल के महिला प्रमुख को मुटियारिन कहते हैं। तो देख लेते हैं इसका आंसर कौन सा होगा। तो इसका आंसर बी होगा, पहला और दूसरा।
मुड़िया माड़िया जनजाति का युवा गृह घोटुल है। घोटुल के पुरुष सदस्य को चेलिक कहते हैं, लेकिन घोटुल महिला सदस्य को बेलोसा नहीं कहते हैं ना, दूसरा से कहते हैं। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। वन आच्छादन वाले क्षेत्र के संदर्भ में अन्य भारतीय राज्यों की तुलना में छत्तीसगढ़ राज्य कौन से स्थान पर है? तो छत्तीसगढ़ राज्य कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर है। ठीक है, कौन से स्थान पर है? तीसरा। अगला प्रश्न है जो कि पंचायत से रिलेटिव है। छत्तीसगढ़ में प्रत्येक ग्राम पंचायत क्षेत्र को कम से कम कितने वार्डों में विभाजित किया गया है? तो यहाँ पर देखिए, छत्तीसगढ़ के प्रत्येक ग्राम पंचायत के क्षेत्र को कम से कम दस वार्डों में विभाजित किया गया है ना। तो सात, पंद्रह और बीस किस किस क्षेत्र के लिए विभाजित किया है आप कमेंट में बता सकते हैं। इसके बाद देखिए, छत्तीसगढ़ के प्रथम गृह मंत्री कौन है? तो छत्तीसगढ़ के प्रथम गृह मंत्री कौन है? चलिए जल्दी बताइए इसका आंसर। नंद कुमार पटेल जी हैं। हाँ बिल्कुल सही, नंद कुमार पटेल जी हैं, इसका आंसर डी होगा। देखिए यहाँ पर श्री मोहन शुक्ल, दिनेश नंदन सहाय और राज राजेंद्र प्रसाद शुक्ल किससे संबंधित है? तो आप सभी को बता देता हूँ कि राजेंद्र प्रसाद शुक्ल प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष हैं, दिनेश नंदन सहाय प्रथम राज्यपाल हैं और श्री मोहन शुक्ल जी प्रथम पुलिस महानिदेशक है, जो कि मंडी निरीक्षक में ये पूछा गया प्रश्न है। मंडी निरीक्षक, सहायक ग्रेड थ्री और संयुक्त भर्ती के लिए सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप सभी को इसी प्रश्न को करा रहा हूँ। चलिए देखते हैं अब अगला है, राजसी तुल्य वंश के संस्थापक कौन है? तो राजसी तुल्य वंश के संस्थापक कौन है? इसका आंसर सी होगा, सूर होगा, सूरवीर है ना। तो राजसी तुल्य वंश के संस्थापक सूरवीर है, यानी कि सूर, इसका आंसर सी होगा। देखिए यहाँ पर भीमसेन प्रथम और विभीषण और दैत्य प्रथम दिया गया, ये किस किस संस्थापक से संबंधित है? अगर किसी को जानकारी होगा तो इस वीडियो के कमेंट में बता सकते हैं। अगला देखेंगे, छत्तीसगढ़ की जनजाति गोंड का नाम तेलुगु भाषा के किस शब्द कोंडा से निकाला गया है, जिसका शाब्दिक अर्थ क्या है? तो शाब्दिक अर्थ यहाँ पर आप बता सकते हैं कि पहाड़ होगा। देखिए यहाँ पर छत्तीसगढ़ जनजाति गोंड का नाम तेलुगु भाषा के शब्द कोंडा से निकाला गया है, लेकिन इसका शाब्दिक अर्थ पहाड़ होता है। अगला देखेंगे टॉपिक है जो कि चांदी डोंगरी क्षेत्र किस खनिज निरपेक्ष से प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर चांदी डोंगरी किस क्षेत्र से खनिज से निरपेक्ष है, आप बताइए जल्दी। आप बता सकते हैं कि इसका आंसर कौन सा होगा? बी होगा, फ्लोराइट। ठीक है, चांदी डोंगरी क्षेत्र के फ्लोराइट खनिज के निरपेक्ष से प्रसिद्ध है। बाकी यहाँ पर बॉक्साइट, चांदी और लौह अयस्क किस क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है, आप कमेंट की वीडियो में जरूर बताएं।
देखिए लास्ट क्वेश्चन है और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ राज्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत मिलान है? तो यहाँ पर गलत की पहचान करना जरूरी है। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन समय आठवीं पंचवर्षीय योजना में हुआ था, या राज्यसभा की सीट पाँच है, या राज्य में लोकसभा की सीट ग्यारह है, राज्य में विधानसभा की सीट नब्बे है। तो यहाँ पर गलत के मिलान करते हैं तो राज्य का गठन का समय आठवीं पंचवर्षीय योजना है, ये गलत है, बिल्कुल गलत है। नौवीं पंचवर्षीय योजना में किया गया था। राज्यसभा में सीटें की संख्या पाँच होती है और लोकसभा में ग्यारह होती है, विधानसभा में नब्बे सीट होती है, यानी कि इसका आंसर ए आ जाएगा जो कि गलत है। ये आठवीं पंचवर्षीय योजना नहीं होगा। राज्य के गठन करते समय नौवीं पंचवर्षीय योजना का इस्तेमाल किया गया था। देखिए लास्ट क्वेश्चन देखने वाले थे, लेकिन एक और क्वेश्चन आप लोग को करा देता हूँ। सीकासार जल विद्युत परियोजना का निर्माण छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया था? तो सीकासार जल विद्युत परियोजना का निर्माण छत्तीसगढ़ के किस नदी पर किया गया था? इसका आंसर आप कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो कि पटवारी की तैयारी के लिए है। इसके बाद जो आने वाले एग्ज़ाम है चौबीस अप्रैल के बाद जो एग्ज़ाम होगा, देखिए यहाँ पर अब पटवारी की एग्ज़ाम की बात करते हैं तो पटवारी एग्ज़ाम कब हो, कब से किया जा रहा है? चौबीस अप्रैल से किया जा रहा है। पटवारी का एग्ज़ाम चेंज कर दिया गया है ना। चलिए आज का क्लास यहीं तक है, कल स्टार्ट करेंगे।